दोस्तों, आज की वीडियो में बात करते हैं एक pvc ceiling design, जो drawing room का pvc ceiling design हमने बनाया है। तो अगर स्टार्टिंग में हम इसके साइज़ की बात करें तो साइज़ है इसका पंद्रह बाई बारह फुट। तो बारह बाई पंद्रह का जो ये हॉल है, इसमें हमने पूरे रूम में pvc panel को इंस्टॉल किया है। साथ में दीवारों पे भी पैनल लगाया है, तो इसके बारे में हम इस वीडियो में पूरा जानेंगे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले साइड से। जो साइड का पटा देख पा रहे हो आप, इसको हमने पंद्रह इंची चौड़ा और तीन इंच डाउन किया है, जो डार्क कलर से किया है। तो इसमें हमने इसको चारों साइड से नहीं बल्कि सिर्फ दो साइड से ही हमने इसको डाउन किया है। तो दो साइड से हमने इसको डाउन किया है पंद्रह इंची, और इसमें दो दो लाइटें इकट्ठी स्टेप में दो जगह लगा दी। तो टोटल हमने इसमें ऐसे आठ लाइट लगाई है। और दोस्तों अगर इसके बाद बात करें बीच वाले पैनल की, तो बीच वाला पैनल है जो वो हमने वाइट कलर का लगाया है। और इसके बाद जो डिज़ाइन बनाया है थोड़ा सा, तो पाँच इंच बाई बीस इंच की हमने पट्टियाँ लगाई बना के सेंटर में वो लगा दी, और उसके बीच में एक लाइट काट दी जिससे एक डिज़ाइन बन गया इसका और लुक भी अच्छी आ गई। तो इसके बाद अगर बात करें फ़ैन की, तो फ़ैन के ऊपर दो फ़ैन लगे हैं, इसमें दो पंखे लगे हैं। तो दोनों पंखों के ऊपर हमने साठ बाई दस इंच का एक डार्क कलर का पैनल लिया और उस पर उस वाइट कलर पे इसको डायरेक्ट पेस्ट पेस्ट किया है। तो इससे जो पंखे का भी डिज़ाइन बहुत अच्छा बन जाता है। तो जो टोटल सीलिंग है वो हमने पेस्टिंग इस बार जो ज़्यादातर पेस्टिंग रखी है हमने इसको पेस्ट करके ही बनाया है। तो ये सीलिंग का डिज़ाइन हमने बीच में डार्क कलर की जो पट्टियाँ दी है चार, एक बार चार अलग दी है और दो पंखे के पास दी है। तो इससे बहुत अच्छी लुक बन जाती है। और बाकी जो सारा बेस पैनल है वो वाइट कलर का है। तो दोस्तों इसके बाद अगर बात करें दीवार की, तो दीवार का जो बैक बैक वॉल बनती है, जो पीछे वाली दीवार है, उस पर हमने फ्लावर वाला पैनल लगाया है। फ्लावर वाला पैनल लगाया है तो और एच डी सीरीज़ का पैनल है, ये सबसे हैवी वाला पैनल है। और अगर इसके बात करें बाकी की तीन दीवारें, तीन दीवारों पर हमने वाइट कलर का पैनल, वाइट तो नहीं क्रीम कलर का पैनल लगाया है। तो जो ये दूसरी दीवारें आप देख पा रहे हो, इस पर हमने क्रीम क्रीम कलर का पैनल लगाया है। इसमें पूरे drawing room की अच्छी लुक आ जाती है। अगर आप भी अपने कमरे पे या bedroom में, एक drawing room में pvc लगाना चाहते हो तो एक दीवार पे आप कोई अच्छा सा डिज़ाइन का कलर सेलेक्ट कर लीजिए, और जो बाकी की तीन दीवारें होती है उस पर क्रीम कलर बहुत अच्छा लगता है। और जो सीलिंग का कलर है वो वाइट और डार्क कलर रहेगा तो बहुत अच्छा डिज़ाइन बनेगा, पूरे रूम की लुक बहुत अच्छी आ जाती है। तो दोस्तों मैंने दीवारें भी आपको दिखा दी है, सीलिंग भी आपको दिखा दी है। अगर अब कॉस्ट की बात करें तो जो दीवार की कॉस्ट है वो पचास रुपये स्क्वायर फुट और जो सीलिंग की कॉस्ट है वो अस्सी रुपये स्क्वायर फुट है। दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।